ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, श्रावण मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। श्रावण मास में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए हम अनेकों चीजें भगवान शिव को अर्पण करते हैं। उनमें से यह एक बेलपत्र। श्रावण मास में चुपचाप प्रतिदिन एक बेलपत्र शिवलिंग से उठा करके आपको ला करके घर में एक जगह रख देना है। इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी, हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। दोस्तों, श्रावण मास का महीना ऐसा है कि अगर आप प्रेम से भगवान के सामने दीपक भी जला देते हैं तब भी आपकी मनोकामना पूरी होगी। थोड़ा सा समय निकाल करके भगवान की पूजा जरूर करें। कुंडली में चाहे कैसा भी अशुभ दोष हो, सारे दोष दूर हो जाते हैं। श्रावण मास में की गई पूजा का लाखों करोड़ों गुना फल प्राप्त होता है। कार्यों में आ रही सारी रुकावटें दूर हो जाती हैं। तो अक्सर आपने देखा होगा कि सभी लोग प्रतिदिन शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं। आपको क्या करना है, एक लोटा जल लेना है, जल में थोड़ा सा गंगा जल डालना है और एक बेलपत्र उस लोटे में डाल लेना है। प्रतिदिन का नियम बनाना है आपको। अब इस लोटे के जल से ले जा करके भगवान शिव का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते जाएंगे और भगवान शिव का अभिषेक आपको करना है। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम सोमेश्वराय नमः आदि मंत्रों का जाप करते हुए भगवान को वह जल आपको जो लोटे में लेके गए हैं उससे अभिषेक करना है। फिर लास्ट में जब जल चढ़ा दें तब आपको बेलपत्र भी शिवलिंग पर चढ़ा देना है। वहां पर दीपक जला करके अब आपको अपनी इच्छा प्रभु से बोलनी है कि प्रभु मेरी यह मनोकामना पूरी हो, मेरी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही, आपके आशीर्वाद से ही पूरी होगी। फिर नंदी के कान में आपको अपनी इच्छा बोलनी है कि मेरी इच्छा शिव जी तक पहुंचाएं, मेरी मनोकामना पूरी हो। उसके बाद में बेलपत्र शिवलिंग से उठा लेना है और ला करके आपको मंदिर में शिव जी के सामने रख देना है। फिर सोते समय थोड़ी देर महिला प्रतिदिन इसको अपने पेट पर रख करके सोए, आपकी हर मनोकामना पूरी हो।